क्यों हावा निकल गई उधार के दामाजी तुम्हारे और दादा जी की बीच में जो खिजड़ी पक्रिये सब जान चुका हूँ मैं पापी पापी मुझे छुने से पहले हाथ धोई थे बाइया ये वाच इंपोर्टेट वाच है इसलिए मेरे हाथ पे सूट कर रहा है ये ठाई ग्रम का हाथ पढ़ेगा तेरी बोलती बंद हो जाएगी जरा सोच अगर मैंने ये सारी बात मामा जी को बताती तो तेरा क्या मेरे दोस्त की है एक भुक्का मारूगा तो तो अंडर्वेर पहने के लाइक भी नहीं रहेगा सॉरी भाईया जो भी तेरे पास है सब मुझे दे अब जो पहना है वो भी उतार दू क्या है क्राइम मास्टर गोगो को जानता है तेरी आखे निकाल कर गोटिया खेलूंगा स कितने दिन रहेगा पता नहीं लाली पॉडर लाया है याद रखना मामा जी तुझे सुभे का सूरज भी देखने नहीं देंगे तू तो वैसे भी अर्थी चड़ने वाला है मेरको दे दे जो भी है सब कुछ देखे जा तू मुझे ये तो गया तू मेरा बैक्टपैक किया कि नहीं बड़े भाईया रात को देर तक शूटिंग कर रहा था आंधेरे में कॉनसी फिल्म बनाई पुराने देवदास की आशी की मुझे ले ले लेता शकलिती भी नहीं ए इस फिल्म के देवदास तो आप ही हम्ये शूट किया मैं इन महीं इ इंतिजार ने होता, चल चल दिखा दिखा शेला, तुवर्ती जवानी ये जएक मैं तरे ले दुबाई से क्या लाया हूँ ये सब तुम अपनी अम्मा को जा कर दो जान तुम भी ना मेरे हाथ एक बकरा भसा है जैसे ही मामा जी आ जाएंगे उन्या सारी बात बता दूँगा फिर तो तुम्हारा मेरा चलसा ही चलसा हो मेरी शीला, तुवर्ती जवानी क्या करूँ ये सब तेरे सब कपड़ी में इंपोर्टेट वाचे, समाल के रखना क्यों रह, मेरी श्यूटिंग गर के रियालिटी शो बनाने वाला था अब ये क्या है सीडी है, जो उसमें था वो इसमें भी है पचास साथ कॉपिया है पूरे गाउं में बैटने वाले थे क्या चिट्टी के गुबबारे में से तो हवा ही निकल गई कहां कहां से हवा निकले, बता नहीं सकता हूं पूरा टाइम टाइम फिश क्यों भाया, घुसा मारो मेरी हड़ी पसली एक करो मेरी आख्या निकाल कर गोटिया मेरी गोटिया तुभे दूग्या मेरी नाख फोड कर खूल भूल जा, मेरे बाब सब भूल जा चान पट्टी चडगाई सुन चित्टी अगर गलती से भी मिस्टेक हुई और तुने मेरी ये पोल खोल दी ना तो ये ठरकी देवदास के फिल्म पूरे गाउं में रिलीस के तो आप टेंशन मत लीजिए आपका ए जो राज है ना मेरे छाती फेपड़े लंग्स के अंदर ही रहेगा मामा जी आगे गाड़ी में से सामान निकालो मामा जी आवारे जो मेरी नहीं डूप चुकी है भूमी भूमी चटी आओ भूमी चटी उपर आओ भूमी भूमी ए भूमी मैं इसलिए चिला रहता था कि उन्हें लगे कि हम दोनों प्यार में पागल है ठीक है ना प्यार का पता नहीं पर तुम पागल हो क्या तुम्हें अच्छा नहीं लगा पर तुम्हारी दोस्तों मुझे हमेशा ऐसा ही बुलाती है बापू उसे कंट्रोल में रखना पड़ेगा ठीक है नाश्टा तैयार है आजाओ भूमी हाँ तुम पर यह लाल रंग अच्छा है जचता है थैंक्स अब चलो पेड में चुए गूद्रे भाई आगे नाश्टा लाओ क्या रहे बुला रहा है डरा रहा है इस डर में भी प्यार चुपाए भाया बैट जा यह लो यह दोनों तुम्हारे लिए यह प्लेट तुम्हारे लिए नहीं है घरवालों के लिए है यह महालक्षमी बुआ है इनकी थोड़ी तारीफ कर दो बहुत खुश हो जाती है जरा सुनिये आप अपने हातों से खाना खिला रही है पर भूमी तो किसी और की तारीफ कर रही थी वह किसकी तारीफ कर रही थी उनका नाम शुरू होता था कुछ किसी तब करवाराका महलक्षमी रहा लगाम एंष्ण ख्योड़त कर एंश जशुद करें चिछाना बनाएं और दारीफ महालक्षमी की करूव और क्या कहा बताऊ ना बतल दी कहा तो उसने बहुत कुछ है कोई और मुझे पसंद करे या ना करे महालक्षमी ज़रूर पसंद करेंगी पता नहीं कितना सच है एक बात बोलू आप पिसलना नहीं हां कहिए तो महालक्षमी ना मैं हूँ महालक्ष्मी, महालक्ष्मी, आप ही है, भूमी, कैसी ब्यूकुफ लड़की है, आप से काम करवाने के इस हिमत कैसे है, मैं आरज आओ, बेटो, बेटो, क्या हुआ क्रिश, अरे तू जा, आराम से बेटो, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाती हूँ, मैं पूरुष दे यही है, मेरे डाड, यही है, मेरे कल लगजा, मेरे दोदो बाब, तो कहां गाइब हो गया था रिच्छु यह उसकी चुम्मी क्यों ले रहा है? तो उसे बास आदी तूरा है? प्लेलाल मेरे प्रेले मेरे काहले थे? जाड चश्मा लगाया तो बेटे को नहीं पहचाना? आप मुझसे नाराज है ना? मैं बिना बताया है यहां जो चलाया अवे तू मेरा मिटाया उसकी शलक्ता मुझसे ज्यादा मिलती है तू अपनी हकल मत लगा जितना कहा है उतना ही कर यार जूनियर आदिस्ट हूना ओवर एक्टिंग कर मैथा वेरी गुड आपका सफार अच्छा रहा ना? सफार कैसा रहा आपका? खाना खाया नहीं? नहाया की नहीं? टीपिकल इंडियन फैवली वाले सवाल आस्क सम्टिंग न्यू मैं वापस कब जाओगे? यही मेरी गड Marriage और यह है rice और यह है लटकी किसी के तु भाई हो ना कहीरिया की भाई तो नई डोले शोले अच्छे बनाया है वह रोज सुभ़ कुलाड़े Изय लख्डी काटता हो ना इसलीए डोले बन गये है तो कारफेंटर के काम करते हूँ अरे सुनिए आप भी कुछ कहिए ना बहन कुछ बोल इनकी रहते हुए मैं क्या कहूं हमेशा एक ही डालोग जिपकाती है यह लड़की आपके दूसरी बेटी ना है बोल रहा है वालत यह मेरी बेटी है शेकल से विलन लगता है देख मेरा जादू इसकी पूछ में आग लग बेटा पूरा बाप पे गया है तुम्हारा बॉइफ्रेंड का है इंदू मैं समझी नहीं अरे वही जो शेहर में अपने माबाप के साथ रहता है उसे बुलाओने यह अच्छा वो मैं मैं बस आरे मैं खुद कह रहा हूं ना उसे बुला ना तू वो मुझे नाराज हो कर कोई इस घर की लड़की को दुख देने की हिम्मत नहीं कर सकता फिर उसकी क्या बेसाथ मैं उसे कहीं से भी ठोण निकालूंगा यह तो इनके फैमिली प्राबलम है तेरी शकल में बारा क्यों बज़ रहे हैं चले हाँ भूक लगिए सुनो सब लोग तुम सब लोग मिलकर शहर में इंदू के कॉलेज जाओ वहां के किसी लड़के ने उसे प्यार में धोखा दिया है दो दिन में उस लड़के को यहां उठा कर लाओ जाओ लेकर आता हूँ अब जूनियर आटिस्ट तु यहां मामला सुधार ने आया या बिगाड ने आया उस पहलवान को मिर्चे लगाने को तुछ से किस ने कहा था मैं शेकल से क्यार तुम्हें कॉमेटिन लगता हूँ नकली बाभू तो क्या हुआ तुमने मुझे पैसे दिया होंगे इस काम के लिए पर आटिस्ट की इज़त है जूनियर आर्टिस्ट यार यहां हो क्या रहा है तुम शायद खुद को बहुत होशियार समझते होगे पर अगर मैं अपना मूझ खोल दू तो तुम्हारा खेल खत्म हो जाएगा तो भूलने मत रिष्टे में हम तुम्हारे क्या लगते है आई बाप सॉरी शेहनशा मैंने मैं अपकी शाहन में गुस्ताफ शेहनशा किसे बुला रहे हो सॉरी डाड़ी अब अकल्ठीका ने आई आज इसकी हिज़त करो हुआ है सार आपको देखकर मुझे मेरे वीते दिन याद आगए सेम टू सेम है ना पहले तो मैं भी लंबी रेस का घोड़ा हुआ करता था पर आभी तो मार मार कर मुझे खचर बना दिया इन्होंने यह कन्नुमली के भाई है बिना ताल के बजाए जा रहा है तुम्ही मेर लगते हैं तुम्हें इसकी हालत भी मेरी जैसे ही करना को अवेडियान से ट्रेजेडी केक बढ़े अरे जीज़ा जी तारीक नजदीक आ गई है इन सब लोगों को शहर ले जाकर ज़रा कुछ कपड़े लगते दिलवा दीजिए आप चिंदा क्यू करते हैं मैं हूँ ना लगते ही तो यह टुपई तुछेला इसेंस किस न दिए श्टूपई उस ने भाई की चुम्मी ली दोनों की शादे हुने वाली है चुम्मी तो क्या हुआ इय कुम्मी बाई वाली ने ने नहीं दाई तुम्हें कैसे पर दा चलाए? शीशे में देखा शीशे में दाया बाया और बाया दाया होता है वाके इस्टूपीड है चलागे बड़ अरे भाया मैं तो घब्रा गया था अच्छा हूँ बाया से चुम्म्म आई अगर दाई से चुम्म्म आती तो किती बड़ी प्राब्लम हो जाती उसका बाप तो टारजन का भी बाप है ये दाया बाया भूल जा तुने उस शीशे में किसे देखा था? वह ही तो मुझसे गल्तियों मैंने इंडू को देखा था वह जच में इंडू ही थी तो तरिफ नाम का ही नहीं काम का भी कृष्णा है बूमी और इंडू डर नहीं लगता हो मैं फिकर क्यों करूँ तू है ना संभालने के लिए तुमने तो मुझे बली का बग्रा बना रग्का है गधा नहीं मिला ना इसलिए लेप साइड वाली निकालो बहु के लिए कितनी चाहिए और दो ही लेनी है बीवी तुम बीच ले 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 लो तो आपके लिए तीस आरप तुम ऐसा करो गोता तो मैं भिकारी हो जाए यार दूला मैं नहीं वह है तुमने एक गल्ती पर मेरी बैंड बजाए थी इसका मीने का क्या होगा यह कितने की है मौसी मौसी अरे चिला क्यों रही हो मौसी इस साड़ी कैसी लग रही है इस साड़ी की जरी अच्छी है ना साड़ी तो अच्छी है पहनने वाली खराब लग रही है तुम्हें किसे बता क्रिश तुम्हारी बातों से लगता है कि पुरानी पहचान है प्रिष्ण कनाईया यह तो भाईया की आदत है चोल चुईट किसी को कुछ बोलना हो बगेर सोचे मूँ पर बोल देते हैं यह कपड़े को खराब बोलने के बज़े तुम्हें बोल बैठे है ना भाईया तुम साडी के बारे में पूछ रही थी यह साडी बहुत ही बुरी है हिंदू तुम इसमें बिल्कुली डायन लगोगी मैंने कुछ गलत बोला क्या मैं कुमारी टेंचन समझ सकता हूँ दोस्त कूल टाव कूल यह पैकेश किना रख़तो है इसकी तो क्या हुआ डाडी यस डाडी जाए जाके से ट्राइकर लड़क्या के लिए भी लेंगे पड आइपर के टाइम से यह ही चल रहा है तो या ना जाता हुआ ना जाता हुआ ना जाता हुआ तो तेरे तो तुम यहां क्यों कुछ रही हो तुम्हारी तो क्या कह रहे थे पहनने वाली खराब लगेगी क्या रहे एसी में पसीने छूट रहे है पेट में कर बड़ेस सॉरी डैडी मैं ट्राइकर करके आता हूं बस एक मिनिट दीजिए अब पता चला मेरे चेहर पे इतने पसीने क्यों जूट रहे है मेरे पसीने और से छूट रहे है तुमने अभी तो कुछ नहीं देखा अंड अगर अपने भगोड़े लड़के के लिए तुम इतनी तारीफ करोगे तो मैं अपने हैंसम बेटी की तारीफ क्यों न करूं बोलती क्यों बंद हो गई साफ सुन गया क्या ड़ी चुप हो चाहिए ड़ी चुप कर बच्चे पैदा करना मुश्किल नहीं है आधे खंटे की ड़ी जब बढ़ों के वीच में नहीं बोलते हैं दुश्मन की बजाने के रिए क्यापैसिती होनी चाहिए जो मेरे बेटे में है ड़ी क्या कर आप पर वट अबट यू तुम्हारे बेटे तो किसी काम का नहीं एक दम खोचू अंकर आप नहीं जानते आपके फूचर में क क्या होगा अंकर मेरे फूचर के तुम चिंदा मत करो वो तो इसके हाथ में है ये सो स्ट्रॉक ड़ी सूने चले मुझे नींद आ रही है बम भूटेगा ठीके अरे संधी जी आप तो बहुत खुश किसमत है आपका बेटे तो अभी भी आपके साथ ही सोता है ड़ीज मैं सन अब ही मैं वहां था यहां आ गया क्या जमीन खिसका गई उनके पीछे क्यों पड़ाया तू साले जूनियर आर्टिस्ट उनकी कमर तक तो पहुंच नहीं पाता उसला ही अक तुलाफा पड़ेगा ना तो जिंदगी भर के लिए पौटी बंदो जाएगी मैंने इतनी एक्टिंग कियार बड़ा पर्दा होता तो लोग चिलर फैटे अकल नहीं है तुझ में तुने मुझे गाली दी ऐसे कैसे हाव इजी पॉसिबल मैंने तो उसके बेटे को गाली आदी वो बेटा मैं ही हूँ बिचारा गया काम से मा क्या गया था मुझे याद है तूने तुम्हें उल्लू कहा था तू सोरी सोना अरे या मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा था हर लाइन पर एक लाफा खाने को तयार हो जा क्यों सर खातिरदारी में कमी तो नहीं रही आप तो सब कुछ जानते थे ना सर आपको बताना चाहिए था वह आपका बेटा है पैसा वाप बड़े परिशान लग रहें परिशान रात को जो उसने बजाना शुरू किया एक मिनट के लिए भी म्यूजिक नहीं रूकी दोनों तबले का तक धिना धिन हो गया अरे संधी जी रात को तो आपने अपने बेटे को मस्त लोरी सुनाई और क्या बच्पन से वह ही किया रात को तो आप काफी जोश में बात कर रहे थे प्लीज उसकी याद मत दिलाईए आरे क्या-क्या डायलॉग मार रहे थे आप ठीक है नाश्टे पर मिलते हैं मुझे डाउट है क्या होगा अगर मेरी ओवर एक्टिंग पकड़ी गई तो अपनी तो जैसे तैसे कट जाएगी पर सोचो आपका क्या होगा